सभी फ्रेंड्स को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि देवउठनी एकादशी कब है और देवउठनी एकादशी के बाद आप कौन कौन से कार्य कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देवउठनी एकादशी का व्रत कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि को रखा जाता है। इसे हरि प्रबोधिनी एकादशी और देवउत्थान एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। देवउठनी एकादशी को चतुर्मास का समापन होता है, साथ ही विवाह, मुंडन, गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य पर लगी रोक भी हट जाती है। इस दिन व्रत रखकर भगवान विष्णु की पूजा करते हैं और अगले दिन तुलसी विवाह का भी आयोजन करते हैं। व्रती अपने घरों में तुलसी के साथ भगवान शालिग्राम का विवाह कराते हैं। इससे सुख और सौभाग्य बढ़ता है। कहा जाता है कि कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि को देवतागण उठते हैं, इसलिए इसे देव उठनी एकादशी कहते हैं। इस वर्ष पंचांग के अनुसार कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि 22 नवंबर को रात ग्यारह बजकर तीन मिनट से शुरू हो रही है और तिथि 23 नवंबर गुरुवार के दिन नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त होगी। उदय तिथि के आधार पर देवउठनी एकादशी का व्रत 23 नवंबर को रखा जाएगा। वामन पुराण के मुताबिक भगवान विष्णु ने वामन अवतार में राजा बलि से तीन पग भूमि दान में मांगी थी। उन्होंने विशाल रूप लेकर दो पग में पृथ्वी, आकाश और स्वर्ग लोक ले लिया। तीसरा पैर बलि ने अपने सिर पर रखने को कहा। पैर रखते ही राजा बलि पाताल में चले गए। भगवान ने खुश होकर बलि को पाताल का राजा बना दिया और वर मांगने को कहा। बलि ने कहा, आप मेरे महल में निवास करें। भगवान ने चार महीने तक उसके महल में रहने का वरदान दिया। धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान विष्णु देवशयनी एकादशी से देव प्रबोधिनी एकादशी तक पाताल में बलि के महल में निवास करते हैं। फिर कार्तिक महीने की इस एकादशी पर अपने लोक लक्ष्मी जी के साथ रहते हैं। और शिव पुराण के मुताबिक भाद्रपद मास की शुक्ल एकादशी को भगवान विष्णु ने दैत्य शंखासुर को मारा था। भगवान विष्णु और दैत्य शंखासुर के बीच युद्ध लंबे समय तक चलता रहा। युद्ध समाप्त होने के बाद भगवान विष्णु बहुत अधिक थक गए, तब वे क्षीर सागर में आकर सो गए। उन्होंने सृष्टि का कार्यभार भगवान शिव को सौंप दिया। इसके बाद कार्तिक शुक्ल पक्ष की एकादशी को वे जागे। तब शिव जी सहित सभी देवी देवताओं ने भगवान विष्णु की पूजा की और वापस सृष्टि का कार्यभार उन्हें सौंप दिया। इसी वजह से कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को देव प्रबोधिनी एकादशी कहा जाता है।
पद्म और विष्णु पुराण के मुताबिक इस दिन भगवान विष्णु चार महीने की योग निद्रा से जागते हैं। इसी दिन भगवान विष्णु का शालिग्राम के रूप में तुलसी के साथ विवाह कराने की भी परंपरा है। धर्म ग्रंथों के अनुसार इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नहाने के बाद शंख और घंटानाद सहित मंत्र बोलते हुए भगवान विष्णु को जगाया जाता है। फिर उनकी पूजा की जाती है। शाम को घरों और मंदिरों में दीपक जलाए जाते हैं और गोधूली वेला यानी सूर्यास्त के समय भगवान शालिग्राम और तुलसी विवाह करवाया जाता है। हम जानेंगे एकादशी की पूजन विधि। सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निर्वित हो जाएं, घर में मंदिर में दीप प्रज्वलित करें, भगवान विष्णु का गंगा जल से अभिषेक करें, भगवान विष्णु को पुष्प और तुलसी दल अवश्य अर्पित करें, अगर संभव हो तो इस दिन व्रत भी करें। देवउठनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह भी होता है। इस दिन भगवान विष्णु के शालिग्राम अवतार और माता तुलसी का विवाह किया जाता है। इस दिन माता तुलसी और शालिग्राम भगवान की भी विधि विधान से पूजा की जाती है। भगवान की आरती करें, कथा करें, भगवान को भोग लगाएं। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान को सिर्फ सात्विक चीजों का ही भोग लगाया जाए। भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल किया जाए। ऐसा माना जाता है कि बिना तुलसी के भगवान विष्णु भोग ग्रहण नहीं करते हैं। इस पावन दिन भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की भी पूजा अवश्य की जाती है। इस दिन भगवान का अधिक से अधिक ध्यान करें। तो बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय। देवउठनी एकादशी 2023 का पारण समय रहेगा। जो लोग 23 नवंबर को देवउठनी एकादशी का व्रत रखेंगे वे 24 नवंबर को सुबह छह बजकर इक्यावन मिनट से सुबह आठ बजकर सत्तावन मिनट के बीच कभी भी पारण कर सकते हैं। उस दिन पारण के लिए दो घंटे से अधिक का समय प्राप्त होगा। 24 नवंबर को द्वादशी तिथि की समाप्ति शाम सात बजकर छह मिनट पर होगी। तो बोलो विष्णु भगवान की जय, माँ लक्ष्मी की जय। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आगे भी आपको मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस मिलती रहे। बोलो विष्णु भगवान की जय, लक्ष्मी माता की जय।